This is a prism और इस prism का जो prism angle है वो सिक्स डिग्री ही है, मतलब काफ़ी छोटा है prism angle. A horizontal ray of light is incident on the right angle prism with prism angle 60 degree. Horizontally एक रे ऐसे आ रही है। If the refractive index of the material of the prism is 1.5, then the angle of emergence will be. मतलब ये देखो लाइट हॉरिजॉन्टली आई यहाँ पे, तो यहाँ तो अनडेविएटेड बिल्कुल सीधी आ जाएगी। फिर इस सरफेस पे ये डेंसर मीडियम है और ये रेयरर मीडियम है। जब डेंसर से रेयरर में जाती है लाइट तो it bend away from the normal. ये नॉर्मल है और मेरे को ये एंगल ऑफ emergence निकालना है। अब ये तो तय हुआ कि जब एक लाइट अपना मीडियम चेंज करेगी रिफ्लेक्शन के थ्रू, तब हम लोगों को यहाँ पे स्नेल्स लॉ लगाना होगा। ओके, तो मैं स्नेल्स लॉ लगाना चाहता हूँ यहाँ पे इस पॉइंट पर। तो स्नेल्स लॉ लगाने के लिए मैं जानता हूँ कि जब भी कोई रे लाइट अपना मीडियम चेंज करती है तो mu into sine theta constant रहता है। तो यहाँ का जो म्यू है वो 1.5 है साइन, और अब मेरे को एंगल कैलकुलेट करना है। एंगल मतलब कितने एंगल पे इंसिडेंट हुआ। एंगल ऑफ इंसिडेंस हमेशा नॉर्मल के साथ निकाला जाता है। ये इंसिडेंट रे है और मुझे ये वाला एंगल चाहिए। ये वाला एंगल कैसे निकाला जाए, तो देखो ये सिक्स डिग्री है, ये नाइन्टी है। ये जो ट्राइंगल होता है ना, उस ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम 180 डिग्री रहता है। ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, 90 माइनस सिक्स। 90 माइनस सिक्स का मतलब कितना हो गया, 84 डिग्री। ओके, ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि इसके तीनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होना चाहिए। ये 90 है तो बाकी दोनों बचे हुए जो हैं उनका सम 90 होना चाहिए। तो अगर ये 6 है तो ये 84 होना होगा। ये पूरा ये वाला जो एंगल है ना, देखो ये नॉर्मल है और ये वाली सरफेस से पूरा एंगल 90 डिग्री है। उसमें से अगर ये 84 है, बताओ ये वाला एंगल कितना रह जाएगा, this angle, this angle is equals to ninety minus eighty four मतलब 6 डिग्री। ये एंगल 6 डिग्री का है, इसका मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस मेरे पास में 6 डिग्री आ गया। सो यहाँ पे मैं 6 डिग्री लिख दूंगा। ओके, is equals to, अब इस वाले मीडियम का refractive index मैंने 1 मान लिया, जब कुछ भी नहीं दिया हुआ था तो अपन लोग एयर मान लेते हैं, इंटू साइन ई। तो sine E is equals to हो गया 1.5 इंटू साइन 6 डिग्री। अब देखो जो अपना prism angle है वो बहुत छोटा दिया हुआ है, और मैं physics में एक बात बहुत अच्छे से जानता हूँ कि जब जब थीटा स्मॉल होता है तब तब हम साइन थीटा को थीटा लिख सकते हैं, हमारे पास आज़ादी होती है। तो क्योंकि एंगल स्मॉल है, 6 डिग्री है, साइन 6 डिग्री को मैंने सिंपली 6 डिग्री लिख दिया, साइन ई को मैंने ई लिख दिया। 1.5 का मतलब होता है three by two into six. इस तरह से एंगल ऑफ emergence निकल कर आया मेरे पास में 9 degree. So 9 degree is the correct answer of this question. This is the correct answer. Okay, तो यहाँ पे खास बात क्या थी, एक तो स्नेल्स लॉ लगाना, और स्नेल्स लॉ लगाने के साथ साथ में एंगल्स कैलकुलेट करना, सही तरह से स्नेल्स लॉ का यूज करना, और एक बहुत ज़्यादा खास सिचुएशन ये कि जब थीटा स्मॉल होता है तो हम साइन थीटा को थीटा लिख सकते हैं। ओके, खूब मेहनत कीजिए, सफलता आपकी मुट्ठी में होगी।